कर दो तो कैसे हो आप सभी कर विदे के नियुक एक सेगेन अब एप इप गार तो कैसे हो आप सभी तो के विडियो कोई विलॉगिंग हए to और आज मैं आपको कुछ जानकारी दूंगा ऐसी जानकारी टाइटल दिखके तो समझ गेर होगे और थमनेल दिखके में समझ गेर फिर भी में वापस कहना चाहूंगा 5 Myth About Motorcycle That You Don't Know 5 पांच ऐसी अफमाएं जो बाइको के बारे में फेली है और उनकी सचाही आपको नहीं पता वह मैं बताने वाला हूं के पहले हैं के पहले हैं What's up people this is Armin welcome back to my youtube channel happy vlogs लाइस वाले वीडियो में नहीं दी थी और मुझे ध्यान भी नहीं था और मुझे किसयी ने बोला नहीं आयं में ंभी एक बात कमें मुद्धे पायों गया वीडियो पायंगANS मैं क्या वाद कर रहे था पहले मित की मित नम्मर वन मोर सीसी मोर पावर लोग को इसा लगता है कि जो गाड़ी का सीसी जादा है उसको पावर जादा है रहे है वोगारी मितलब वह वहकाल के पावर जादा है पर ऐसा नहीं होता आपकी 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 पावर आपकी als ड के सब्स आप इस पी फी कि आजञे आप शाम čापते मनें जिए घोड़ा शक्ति केते हैं होर्स पावर पावरो सीसी का उतना तल्में नहीं है अब सूथ समय एक्जांपल के साथ आखको बताना चाहूंगा कि अब एक्जांपल नंब वन डियूक 200 आप फोटो डियूक 200 गोर फिर्ट अविलेट जो भी 350 है पावर किसका साथ सीजी किसका ज्यादा है यह टोन्यू इंट सीद्ट सीजी किसका ज्यादा है बुलेट की पावर नहीं है उसके पास बस बड़ा सीसी बड़ा इंजिन है बड़ असली टॉर्क एन्म जो पावर ची रहता है वो के टीम डुक टूंडर के पास है ऐसा हो था और सेकंड एक्जांपल ड्यूक 390 और हाले डैविट्सन सेवन फिफ्टी स्ट्रीट सेवन फिफ स्ट्रीट में बहुत पर आप रेस देख भी सकते यूट्यूब पर काफी डैग्रेस है 390 लंबे लंबे तक उसको पावर में दे सकती है इसलिए सीसी का भी पावर नहीं बदा सकता आपकी गाड़ी का पावर कितना रहगा ऐसा जरूरी नहीं है कि मेरी गाड़ी 300 सीसी और मुझे सह लगता कानफर्म कि परर्माइन गर्बिन जादा रहती है उसलिस नहीं पावर नहीं रहते है को बदेख को अप 되어 ici से exactly है भल आव मरते हरे शुर्चे चीज के लए अलग अलग आणिफ above KTM is a brand जो दो कमपनिया बनाती है एक है ड्यूक जो दो बाईगे बनाती है एक है ड्यूक और एक है आर्सी तो ड्यूक is a naked version और एक है फेरिंग version अभी तक इंड्याम में जितने भी लॉंच हुए ड्यूक 125, 200, 250, 390, 790, 1190 1290 sorry let's talk about RC that is 125, 200, 390, 1290 मैं इस copy column से आपको ये समझाना चाहता था कि KTM एक ब्राइड है जो दो बाईगे अपनी प्रेड्यूस करता है एक होता है ड्यूक और एक होता है र्सी लोगों को ऐसा लगता है कि RC is from KTM but Duke का एक अलगी company है ऐसा नहीं है KTM दो प्रेड्यूस करता है एक होता है अपने नेकेड में Duke और फेरिंग में RC हर एक कमपनी जो हाइ एक्सपेंसिब प्रेमियम बाइक होती हो अपने नेकेड और फेरिंग वर्जन दोनों लांच करती है तो इतने में उसके सीसी होते है इतने सीसी में लांच हुए है और फेर आर्सी में लांच हुए है अब आप सोचों कि ये बंदा बताना क्या साथ इसके गरिये में मैं आपको बता तो अपना मुखडा दिखा कर मुखडा अभी चु मैंने आपको बात समझाई मेरा यह कहना था यह कोई ओफिशल में इतनी है बट मैं लोगों को सुनता हो कि लोग ऐसा मेरे सामने सब बोलते कभी कवार में कोई फ्रेंड ने सा पूछा है है मैं से थोड़ा सा बाइकर जहांका रही है ना तो लोग मिछे पूछ लेते कभी कभार की है है आनन ड्यूक जादा अच्छी के के टीम जादा अच्छी है एं मेरे जवाब मेरे रियक्शंस क्या बोल रहा है वाई यह बोल गया रहा है और जो अपकामिंग जोते बाइकर इंट्रेस्ट वाले लोग उनसे भी कभी कभी गल्तियां हो जाती है क्यों होती गल्तियां यह एक वैलिड रीसा ने इसका उनकी भी गल्तियां निया मैं बताता हूं जब 2017-16 में जब ड्यूक बाइक लाउंच हुई थी के तवारा तो उसमें जो के टीम होते थे वो ड्यू का श्रीकर लगवा तो लोगों को इस तरह से वो प्रॉब्लम हो गलत वैम ही होना चालो हो गई ऐसे समझ रहे हो ना आप गहरा ही बट अब वो ड्यूक में भी के टीम लिखके आ रहा है और सी अभी की भी बरोबर आप भी वो गुंजाईश नहीं आ सकती तो मैंने बता दि तो मित नमर जो थर्ड होने वाली है वो काफी साथा बढ़ी होने वाली है क्योंकि जो मित नमर थर्ड है वो यह है कि लोग सुछते है जो कंपनी क्लेम करती है माइलेज उनका फिगर रॉंग होता है ऐसा हर को ही सुछता है मैं भी यह सुछता था कि जो कंपनी आमे माइले अपनी बाइक बनाती है तो वह अपने खुद के ट्रैक पर उसे उतारती है और उनलों का एक परफेक्ट स्पीड होता है एक स्पीड में गाडी को गीचा जाता है जैसे कि उनलों का 46 km per hour में गीचा जाता है नो पीलिन कोई पीछे बैठा हुआ होता कोई ट्राफिक नहीं होता एक स्पीड से एक मोशन पर ग्लस्षिप्टर गैर चेंज कुछ नहीं होता बस एक स्टेबल स्पीड रहती है और गाडी स्मूदली चलती है तो उसमें उतनी आपको माइलेज मिलती है इसलिए कंपनी कभी अपनी इसलिए का डीज मिलीज तो आप भी ट्राफिक नहीं है और शायद आपको अपनी जो माइलेज आपको मिल जाका अच्छा लगेगा तो लाइक करें आप कि अपने को देख देख बार बार बोरो गर है इसलिए थोड़ा सा चेंज किया अब मैं बात करूंगा आपनी ऐसे लगते हैं कि यह गलत नहीं बोल सकता है क्योंकि आप अपनी बाइक की जो ओरीजनल चायर फिगर रहेंगे मैं उसे थोड़ा सब्सक्राइब इंक्रीज करोगे थोड़ा सा मोटाप लगाओगे तो आपको स्टेविलेटी मिलेगी बट आप उसको थोड़ा सा ज्यादा उसको यूज इंपक्त तक चेंज करोगे तो फिर आपकी बाइक में प्रॉब्लम सा सकते जैसे कि पावर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि इंजिन को जादा पावर लगेगा उसे रोटेट करने के लिए जादा पावर लगेगा तो आपको प्रॉपर माइलेज में मिलेगी और इसा प्रॉब्लम हो सकता है इसलिए जो कंपनी देती है फुल अलाइमेंट के साथ चेको कर देती हो आपे मेक्निक्स एंजिनियर पुरी डेस्ट करते है विंज का सबको देखकर उसे साइज देते है या तो वो साइज जो कंपनी दी वो बेस्ट होता है या थोड़ा सा स्लाइटी जिंजिस कर सकते हो लेकिन यूज इंपक्त आप चेंज करोगे तो आपको दे सकता है प्रॉब्लम स्टेबिलिटी नहीं मिलेगी चुटक यसा लगते है कि Aftermarket Exhaust can damage the bike ऐसा नहीं होता Aftermarket Exhaust की benefits ऐसे दुनिया में कोई चीज नहीं है जिसके खाली benefit होंगे खाली benefit होंगे और उसके कोई loss नहीं होगे ऐसा कोई चीज नहीं है इसलिए बनेफ़ेट दुनिया इसके अच्छे लोग किसे लगाना प्रिफेर कर कर सकते तो जिनको नहीं पता aftermarket exhaust क्या होते तो पहले में उनको बताता हूँ aftermarket exhaust जो company हमें देती है exhaust उसे वहते हम stock exhaust जो आपको बाइक के जब आप लेते हो खरीद तो आपको मिलती है जब से change करते हो थोड़ा सा लाउड sound सुनने के लिए बट नहीं हो नहीं पूर रहा है आप बहुत ही लाउड तो ही नहीं बहुत गंदा होते हैं वह खाली जो जो super bikes नहीं लेकिन premium bikes होती है उनमें भी थोड़ा सा soothing exhaust लगता है अचा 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 लगता है जो अच्छी आवाज देती तो फिल्ल सिस्ट्रम होता है फुल सिस्ट्रम फोटो में अपने देखा लेगा थोड़ा चोटा लेगा फुल सिस्ट्रम पूरा बैंड पाइप के साथ आता है तो मैं बतातो हो बैंड पाइप के बेनेफिट लोगों कर से लगते कि वो डामज करते है ऐसा नहीं जब आप exhaust लगाते हो अचा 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 साउंड मिल दी है मतलब इतना पैसा खर्च कर रहे हो तो साउंड नहीं चाहिए तो फिर क्या चाहिए बोलो साउंड चाहिए चाहिए लेगे अच्छा वाला ओरीजिनल फर्स्ट कॉपी मैं बता नहीं सकता बट ठीक है एंड स्लिपन में सब्सक्राइब कॉमन और सब्सक् अधिर आप वीक और लाउड में माई वन ओफ फेवरेट एक्सास्ट इस एसी प्रजेक्ट और लोगों को ऐसा लगते है कि हम जब लाउड एक्सास्ट को टूरिंग नहीं कर सकती लाउड एक्साथ के साथ भी आप टूरिंग कर सकते हो बट ऐसा रहता है लोग क्यों प्रि आप लगा सकते हो आफ्टर मार्केट एक्सास्ट बहुत ही अच्छी चीज होती है आवाज जब तक आपकी बाइक से ना निकले तो उसे गुंगी का दरजा मत जीजिए जो पहली सी तोड़े वह ताउन आते जो आपको अच्छी लग रहे हैं सूधिंग आएं इंटु से क कान में चुवे ना बस और सून के सा फील आए हां कि मैं चला रहा है वह लोग मैं देख रहा है अच्कला आप जो आपको सांद सुना तो अच्छी को मौनिंग निकल जो हाईवे पर मिल जाएंगे लोग तूरिंग लिए जाते और जो फाल्तु आटियों का आडियों के आपको काफी लोग दिख जाएंगे कि उनका संदिंग उस्तों होता है मैं को जानकारी है बंट कर दो कि बंदे को 1,000 सब्सक्राइबर चाहिए इस साल के अंदर हो जाया तो ज्यादा अच्छा होगा देखते हैं आप लोग क्यों फर है जीते में वीवर्स हो दबादो ना स से बढ़ें तो खुछाथ बाधनी से मरती है खुछाब बाड़े और खुछ रहयो खुछ रहो खुछ रहो विर बाइट अ कि अनु अ ऐसा लगता है कि आफ्टर मार्केट एग्ज़ॉस्ट कें डेमेज योः वाइक, आफटर मार्केट एग्ज़ॉस्ट डेमेज़ बाइ और गलत बोलने के लिए मैं confused है but मैं इसको totally गलत नहीं बोल सकता सही कि थोड़े से कम जाने से बार सही अच्छा होता है but इसको गलत नहीं बोला जा सकता यह बहुत अच्छा